अगर मुझे jio airfiber लेना है तो मैं क्यों jio airfiber लूँ? मैं airtel airfiber भी ले सकती हूँ, मैं bsnl airfiber भी ले सकती हूँ, मेरे पास तो इतने सारे ऑप्शंस हैं, तो मैं jio airfiber क्यों लूँ? तो jio air fibre, air fibre मतलब airfiber मतलब अगर आपके एरिया तक fiber केबल नहीं आ पा रही है, रिमोट एरिया में है आपका घर और fiber केबल नहीं आ पा रही है, तो airfiber उसी के लिए है। चाहे bsnl की बात करो या फिर airtel की और या फिर jio की बात करो, इन तीनों में airfiber रिमोट एरियाज के लिए ही है। और jio का airfiber 6956 टाउन्स में फैल चुका है और jio airfiber में भर भर के बेनिफिट्स हैं। अगर आप इंस्टॉलेशन की बात करो तो वो भी एक लिमिट के बाद फ्री है, तो वह वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि इंस्टॉलेशन कॉस्ट कैसे फ्री होगा। तो installation cost free, devices free आपके हो गए, इसमें कोई भी कॉस्ट नहीं होगा। और आपका जो नॉर्मल टीवी है वो स्मार्ट टीवी में कन्वर्ट हो जाता है उनके डिवाइसेस लगने के बाद। साथ में आपको 800 प्लस टीवी चैनल्स एकदम फ्री मिल जाते हैं, मतलब आपको कुछ भी टीवी में करवाने की जरूरत नहीं है अगर आप jio airfiber लेते हो तो। और आप इसमें क्या है कि आप पुराने एपिसोड्स देख सकते हो, छूटे हुए एपिसोड देख सकते हो, एपिसोड को रिवाइज करना है तो आप देख सकते हो। और आपको 15 प्लस OTT subscription मिल जाते हैं, मतलब OTT subscription क्या, जो सबसे कम का प्लान है ना उसी में 15 OTT subscriptions हैं। अदरवाइज जितने ज़्यादा का प्लान है उतने ज़्यादा आपको OTT apps में सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। तो आज मैं बात करने वाली हूँ jio airfiber के प्लान्स के बारे में और कौन सा प्लान्स आपको लेना चाहिए। हर किसी के डिमांड के हिसाब से प्लान्स होते हैं, तो मैं सारे प्लान्स बताऊंगी और मैं बताऊंगी कि कौन सा प्लान क्यों लेना चाहिए और कौन सा प्लान लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe और बेल आइकन में ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करना और वीडियो को एक लाइक तो कर ही देना और एक Comment भी कर देना। jio airfiber को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, jio airfiber और jio airfiber मैक्स। तो जो jio airfiber वाले प्लान्स हैं वो तीन हैं और मैक्स वाले भी तीन हैं। airfiber वाले प्लान्स कम के हैं, तो सबसे पहले जो सबसे पहला प्लान है वो है फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। और मैं एक चीज़ बता दूं कि जीएसटी इंक्लूड करके बिल आएगा। तो आप मान लो फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आपका प्लान हो गया, प्लस एटीन परसेंट जीएसटी इंक्लूड होगा और बिल मतलब थोड़ा ठीक ठाक ही बिल आ जाता है। जितना आप सोचोगे उतने का बिल नहीं आएगा, उससे थोड़ा ज़्यादा का ही बिल आता है। तो बी रेडी फॉर that. तो पहला जो प्लान है वो पाँच सौ निन्यानवे का है। इसमें आपको डेटा मिल जाता है एक हज़ार जी बी का, जो कि अनलिमिटेड है और सारे प्लान में आपको सिर्फ एक हज़ार जी बी का ही डेटा मिलेगा। आप चाहे कितना भी बड़ा प्लान ले लो, सिर्फ इसमें स्पीड में डिफरेंस होता है और OTT subscription में डिफरेंस होता है। jio airfiber का अनलिमिटेड मतलब एक हज़ार जी बी।
तो जो पाँच सौ निन्यानवे का प्लान है उसमें एक हज़ार जी बी डेटा मिलेगा, थर्टी एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी और इसमें आपको चौदह ओ टी टी ऐप्स मिल जाएंगे, जिसमें Disney plus Hotstar, Zee five, Sony Liv, ये सब सब्सक्रिप्शन मिल जाते हैं। आपको साइड में दिख रहा होगा कि कौन से ओ टी टी ऐप्स में सब्सक्रिप्शन मिलता है। Plus eight hundred plus on demand TV channels मिलते हैं इसमें, मतलब अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो। और एक हज़ार जी बी डेटा खत्म होने के बाद जो स्पीड है वो सिक्सटी फोर के बी पी एस की हो जाएगी, मतलब इतनी तेज स्पीड से एकदम से डल, क्योंकि सिक्सटी फोर के बी पी एस तो बहुत ही स्लो होता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्लान की, जो कि है एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, मतलब फाइव नाइन्टी नाइन फिर eight ninety nine, three hundred का डिफरेंस है। इसमें आपको थाउजेंड जी बी डेटा और इसमें स्पीड हो जाएगी हंड्रेड एम बी पी एस की। और इसमें आपको O T T same to same जो फाइव नाइन्टी नाइन में थे, same to same O T T apps इसमें मिलेंगे, चौदह O T T apps. Next plan है जो कि मतलब इसमें थ्री हंड्रेड रुपीज़ की डिफरेंस आया तो स्पीड में भी डिफरेंस आया। नेक्स्ट प्लान है वो है इलेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ का और इसमें आपको थाउजेंड जी बी का डेटा मिलता है और हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड मिलती है। इसमें आपको ओ टी टी ऐप्स में थोड़ा कुछ ज़्यादा मिलता है, इसीलिए इसका जो कॉस्टिंग ज़्यादा, मतलब तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा है, तो उस हिसाब से ओ टी टी ऐप्स भी ज़्यादा है। मतलब अगर आपको हंड्रेड एम बी पी एस का कोई प्लान लेना है तो आप एट नाइन्टी नाइन वाला भी चूज़ कर सकते हो और इलेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला भी चूज़ कर सकते हो। इसमें आपको अमेजन प्राइम लाइट मिल जाता है दो साल के लिए, जिसकी कॉस्टिंग है सेवन नाइन्टी नाइन पर ईयर। और इसमें आपको फैन कोड ऐप में सब्सक्रिप्शन मिलता है, जिसकी कॉस्टिंग है triple nine per year. Fan code जो है वो गेमिंग से रिलेटेड लोगों के लिए, मतलब जिन गेम्स देखने में बहुत इंटरेस्ट है, फार्मूला वन या क्रिकेट, तो उनके लिए ये फैन कोड ऐप है। और आपको नेटफ्लिक्स बेसिक का सब्सक्रिप्शन मिलता है। तो जो प्राइम है उसका आपको दो साल के लिए है और फैन कोड और जो नेटफ्लिक्स है इन दोनों का लगभग लाइफ टाइम के लिए होता है, जब तक इनके कुछ रूल्स नहीं बदलते तब तक के लिए अनलिमिटेड हो जाता है। तो मैंने कुछ कुछ कैलकुलेशन किया, मैंने सोचा कि यार इसमें तीन सौ रुपये का डिफरेंस आ रहा है, मतलब एट नाइन्टी नाइन और इलेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन इन दोनों में तीन सौ रुपये का डिफरेंस आ रहा है, तो मुझे तीन सौ रुपये के ऐप्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। तो मैंने कैलकुलेट किया तो मैंने देखा कि थ्री फोर्टी नाइन पर मंथ का तीनों का एक्स्ट्रा जो कॉस्ट लग रहा है, ये मतलब जैसे कि इसमें अगर आप ये प्लान लेते हो तो आपको थ्री फोर्टी नाइन पर मंथ के हिसाब से प्लान पड़ेगा।
और आप इसमें ये 1199 का प्लान लेते हो तो आप तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा देकर थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का बेनिफिट उठा रहे हो। तो ठीक है, चलो चलता है। बट अमेजन प्राइम लाइट जो है वो दो साल के बाद ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आपको उसको बाय करना होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, jio air fibre मैक्स की। तो मैक्स में स्पीड बहुत रहेगी। तो इसमें पहला प्लान है फोर्टीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, इसमें आपको एक हज़ार जी बी का डेटा मिलता है और थ्री हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड मिलती है। और जितने भी प्लान है उनमें जो स्पीड है, जैसे ही आपका डेटा खत्म होता है वैसे ही वो गिर सिक्सटी फोर के बी पी एस की हो जाएगी। मतलब स्पीड एकदम दौड़ते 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 कछुए की चाल में वो कन्वर्ट हो जाएगा। ये समझ लो आपको जैसे ही एक हज़ार जी बी का डेटा खत्म होता है। और अगर आप टीवी चैनल का सेट टॉप बॉक्स लगवाते हो तो मतलब समझ लो कि एक हज़ार जी बी वो फटाफट ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा स्पीड होती है डेटा उतनी स्पीड से ख़त्म होता है। ओ टी टी ऐप्स की बात करें तो इसमें आपको सेम टू सेम 1199 वाले प्लान्स में सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। नेक्स्ट प्लान है वो है two thousand four hundred ninety nine rupees का, मतलब सीधे सीधे एक हज़ार रुपये का डिफरेंस आता है। और जितने ज़्यादा का प्लान होगा ना उतना ही जीएसटी लगने के बाद जो बिल आएगा वो सीधे सीधे बढ़ता जाता है। तो इसमें आपको जो स्पीड है वो 500 एमबीपीएस की मिल रही है, मतलब बहुत ही स्पीड है 500 एमबीपीएस। इसके बाद ओ टी टी सब्सक्रिप्शन की बात करें तो सेम टू सेम 1199 वाले प्लान जैसा ही है, लेकिन इसमें आपको जो नेटफ्लिक्स है वो स्टैंडर्ड का मिलेगा, जिसकी कॉस्ट 499 रुपीज़ की है। नेक्स्ट प्लान है जो कि लास्ट प्लान है, जिसकी कॉस्टिंग है three thousand nine hundred ninety nine rupees और सीधे सीधे पंद्रह सौ रुपये बढ़ाने के बाद जो स्पीड है वो हो जाएगी वन जी बी पी एस की। और ओ टी टी की बात करें तो इसमें नेटफ्लिक्स प्रीमियम क्वालिटी का मिलता है, जिसकी कॉस्ट है सिक्स फोर्टी नाइन रुपीज़। तो मतलब अगर आपको बहुत ही ज़बरदस्त स्पीड चाहिए, कई बार क्या होता है कि सिग्नल ढंग से नहीं आ पाता, आपने कम वाला प्लान ले लिया तो स्पीड एकदम अगर थर्टी एम बी पी एस के लिए एकदम रो रेंग रेंग के चल रहा है, धीरे धीरे चल रहा है। और एक चीज़ ये है कि अगर आप टीवी चैनल्स चलाते हो jio के, तो आपको थर्टी एम बी पी एस में तो काम बिल्कुल भी नहीं चलेगा। jio airfiber में क्या है, कभी जैसे बारिश हो गई, हवा चली, आंधी चली, तो कई बार जो है नेटवर्क है वो हिल जाता है, ढंग से नहीं आ पाता, सिग्नल ढंग से नहीं आता है, तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत आती है। तो मतलब आपको मिनिमम हंड्रेड एम बी पी एस का तो प्लान लेना ही चाहिए। अगर टावर बहुत दूर है तो हंड्रेड एम बी पी एस तो मान लो आपको ले ही लेना चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा नेटवर्क का इशू होता है। तो जैसे कि अगर fiber लेते हैं नॉर्मल, तो उसमें fiber केबल आती है, वो सीधे सीधे केबल से सब कुछ आता है, तो चाहे आंधी आए, चाहे तूफान, चाहे कुछ भी हो, वो चलता है प्रॉपर, प्रॉपर नेट आएगा। तो आप थर्टी एम बी पी एस वाला प्लान भी लोगे ना तो भी काम करेगा। लेकिन इसमें क्या है, आपको हंड्रेड एम बी पी एस का तो ले ही लेना चाहिए। और अगर आप टीवी चलाते हो तो हंड्रेड एम बी पी एस तो कंपलसरी है, क्योंकि फिर प्रॉपर नहीं चलता है। चाहे वो आप airfiber ले लो या फिर fiber ले लो, हंड्रेड एम बी पी एस तो आपको लगेगा ही लगेगा। और बाकी स्पीड की बात है, अगर आपको ज़्यादा स्पीड चाहिए तो आप ज़्यादा का प्लान भी ले सकते हो। और आपको ott apps का जो नेटफ्लिक्स है, जिसकी कॉस्टिंग ये लोग बढ़ा रहे हैं, वो तो लाइफ टाइम के लिए है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो आप ज़्यादा का भी प्लान ले सकते हो, 500 या वन जी बी पी एस या 300। अगर डिवाइसेस की बात करें तो jio airfiber में आपको इंडोर यूनिट लगता है, एक आउटडोर यूनिट लगता है, साथ में आपको सेट टॉप बॉक्स मिलता है अगर आप टीवी चैनल्स लेते हो तो सेट टॉप बॉक्स मिलता है, फ्री वॉइस कंट्रोल रिमोट मिलता है, जिसमें आप 12 डिफरेंट इंडियन लैंग्वेजेस यूज़ करके वॉइस कंट्रोल को यूज़ कर सकते हो। उसमें एक प्री प्रोग्राम हॉट की होती है जिसमें आप अपने फेवरेट चैनल्स को सेलेक्ट करके रख सकते हो। इंस्टॉलेशन की अगर बात करें तो अगर आप 6 मंथ का प्लान लेते हो, जैसे कि airfiber में आप 1 या 2 महीने के लिए नहीं लगवा सकते हो प्लान, आपको 6 मंथ तो मिनिमम देना ही होगा पे, क्योंकि ये पोस्ट पेड है, आपको 6 मंथ का प्लान तो लेना ही होगा। और आप चाहो तो 1 ईयर का भी ले सकते हो। तो अगर आप 1 ईयर का प्लान लेते हो तो आपको इंस्टॉलेशन एकदम फ्री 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 हो जाएगा। लेकिन अगर आप 6 मंथ का लेते हो तो आपको एक हज़ार रुपये पे करना होगा इंस्टॉलेशन के लिए। और आप चाहो कि जैसे कि आपने 12 महीने के लिए एक साथ प्लान लिया तो आप ईएमआई पर भी ले सकते हो, मतलब सीधा-सीधा आप इंटरनेट लगवाने के लिए आपको लोन लेना पड़ रहा है। वैसे तो देखा जाए अगर आपके एरिया में fiber अवेलेबल है, jio fiber, तो आप वो ले लो, या फिर आप airte का प्लान भी लगवा सकते हो या फिर bsnl का भी करवा सकते हो, क्योंकि airfiber ऑलमोस्ट महंगा भी है और आंधी बारिश तूफान आए तो उसमें भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट होगी। प्लस आपको 6 मंथ का एक साथ पे करना होगा, मतलब लोन भी लेने के लिए लोग बोल रहे हैं कि लोन ले लो और वो कर दो, तो इंटरनेट के लिए कौन लोन लेता है यार, तो आप लोन भी ले सकते हो। हाँ, अगर नहीं अवेलेबल है आपके एरिया में तो ज़रूर पक्का ही लो airfiber, जिसका बेस्ट हो उसका लो। बट, अ, वैसे देखा जाए तो अगर fiber अवेलेबल है तो आप वही आपको fiber ही लगवाना चाहिए घर में। ये लोग खुद बोलते हैं कि अगर आपके एरिया में fiber अवेलेबल है तो वो बेस्ट है, क्योंकि वो केबल के थ्रू आता है। क्योंकि मैंने एक वीडियो बनाया था, मैंने भी सोचा चलो airfiber लगवाते हैं देखते हैं, तो उन्होंने खुद कॉल करके बोला, आप आई बटन पर जाकर देख लेना, मैंने वीडियो बनाया था और कॉल में बात की थी, तो उन्होंने बोला था कि अगर आपके एरिया में fiber अवेलेबल है, अगर आप यूज़ कर रहे हो तो उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है। तो आप अगर अवेलेबल नहीं है तो airfiber लगवाओ, अदरवाइज आप fiber प्लान ही लगवाना, वही बेस्ट है। नेक्स्ट वीडियो में उसी का लेकर आने वाली हूँ कि कौन सा airfiber लेना बेस्ट रहेगा। तो ये था ओवरऑल वीडियो। तो कौन सा प्लान आप लेने वाले हो और आप चेक करना चाहते हो कि आपके एरिया में airfiber अवेलेबल है या नहीं, तो आप jio की साइट पर जाकर चेक कर सकते हो या फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगी, आप वहां से जाकर भी चेक कर लेना कि आपके एरिया में airfiber अवेलेबल है या नहीं है। और मैं नंबर भी उसमें मेंशन कर दूंगी, उस नंबर पर आप मिस कॉल देकर airfiber अपने घर में लगवा सकते हो। जो jio के ऑफिसर्स हैं वो खुद कॉल करेंगे आपको और सारे डिटेल लेकर वो आपके घर में airfiber लगवाएंगे। तो कैसा लगा वीडियो मुझे Comment जरूर करना और आप किस एरिया में रहते हो मुझे Comment जरूर करना कि आपके एरिया में airfiber अवेलेबल है या नहीं। तो मुझे अवेलेबल लिखकर ज़रूर भेजना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वंदे मातरम।